नमस्कार जी, आज का यह वीडियो बेसिकली उन दोस्तों के लिए है जिनके अमरूद के पौधे से फूल और फल सड़कर गिर जाता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि अमरूद के पौधे से फल और फूल सड़कर गिरता क्यों है। वीडियो के आखिर में हम आपको इसे रोकने के लिए घरेलू रोकथाम बताएँगे, साथ ही साथ केमिकल ट्रीटमेंट भी आपके साथ शेयर किया जाएगा। दोस्तों, आप बने हुए चैनल Home Garden पर, मैं हूं आपका दोस्त रविंद्र। अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर आए हैं और आपको गार्डनिंग संबंधी वीडियो अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिएगा, जिससे जो अन्य लोग हैं जो इस समस्या से परेशान हैं वो उसे देखकर इससे जो है छुटकारा पा सके। लेकिन फ्रेंड्स, किसी भी समस्या की रोकथाम करने से पहले हम ये जानेंगे ये परेशानी होती क्यों है। तो अमरूद के पौधे पे जो फल या फूल सड़कर गिरता है उसके कई कारण होते हैं। यहाँ हम आपको प्रमुख कारण बताएंगे। उनमें से एक कारण है सिंचाई। जी हाँ, आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, उनमें कहा जाता है कि जैसे ही पौधे पे फूल या फल बनने लगे आपको सिंचाई कम कर देनी चाहिए। तो आप में से बहुत सारे दोस्त मौसम का अनुमान नहीं करते थे, लेकिन बस पानी देना कम कर देते हैं। अब इस समय जबकि गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, अगर ज़रूरत के हिसाब से पौधे को पानी नहीं मिलेगा तो पौधा जो है फल गिरा देगा या उसका फल जो है सूख कर गिर जाएगा। ऐसे ही सर्दियों में जब तापमान काफ़ी कम है, नमी बहुत ज़्यादा है, लेकिन हम फिर भी पानी दे रहे हैं, तो उस समय आपका पौधा फल को जो है पीला होकर गिराएगा। उस समय आपका फल पीला होगा, फिर गिर जाएगा। ये दो कारण हुए। लेकिन फल और फूल अगर सड़कर गिर रहे हैं तो उसका सबसे प्रमुख कारण है फल मक्खी। जी हाँ, ये बहुत छोटा सा कीड़ा होता है और जब फूल फल में तब्दील हो रहा होता है उस समय ये अपने लार्वा, छोटे-छोटे अंडे आपके फलों में छोड़ देता है। और जैसे ही ये लार्वा फलों में जाते हैं फल संक्रमित हो जाता है। और ये प्रकृति का नियम है कि जैसे ही कोई फल संक्रमित होगा पौधा उस फल को तुरंत गिरा देगा। जी हाँ दोस्तों, ये बात गौर कीजिएगा कि अगर पौधे पे कोई फल ख़राब हो गया, सड़ गया या उसमें चोट लग गई तो पौधा उसे जल्दी से जल्दी गिरा देगा या गिराने की कोशिश करेगा। तो ये फल मक्खी के कारण होता है। नब्बे प्रतिशत जो फल या फूल सड़कर गिरता है वो फल मक्खी से ही गिरता है। तो चलिए इसकी घरेलू रोकथाम आपको बताए देते हैं पहले। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि आपके पास ये सफ़ेद रंग का जो पाउडर सा आपको दिख रहा है, इसे चूना कहते हैं, सफ़ेदी, जो घर की पुताई के काम आती है। ये आपको लेनी है सौ ग्राम। सौ ग्राम काफ़ी है एक पौधे के लिए। और एक मिट्टी का पात्र ले लीजिए, जैसे मटका यहाँ पर हमने लिया है।
दस ग्राम आपको चाहिए नीला थोथा। जी हाँ, नीला थोथा जो कि बाज़ार में किसी पंसारी की दुकान पे बड़ी आसानी से जो है आपको मिल जाएगा। यह थोड़ा जहरीला होता है तो कोई समझदार व्यक्ति ही लेने जाए, बच्चे को ये कोई देगा भी नहीं। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले किसी मिट्टी के बर्तन में 100 ग्राम जो है आप सफ़ेदी डाल लीजिए और जो आपने नीला थोथा लिया है उसे भी उसी में डालकर और उसका लगभग दस गुना पानी, यानी कि 100 ग्राम अगर इसमें सफ़ेदी है तो एक से सवा लीटर पानी डालकर इसे 24 से 48 घंटे के लिए छोड़ दीजिए। 48 घंटे बाद जब ये अच्छे तरीके से मिक्सर बन जाए, उसके बाद आप इसमें फिर 10 गुना पानी मिलाएंगे, यानी कि 10 लीटर पानी और। फिर इस घोल को आप पौधे के तने पर, पत्तियों पर जो है पेंट कर दीजिए या स्प्रे कर दीजिए। ब्रश की सहायता से तने पर आपको लगाना है और स्प्रेयर की सहायता से जो है फलों पर और पत्तियों पर इसका स्प्रे करना है। चलिए अमरूद की समस्या के केमिकल ट्रीटमेंट को भी हम आपको बताए देते हैं। तो सबसे पहले आपको एक नॉर्मल इंसेक्टिसाइड ले लेना है कोई, तो उसकी दो एम एल दवा प्रति लीटर पानी में मिला के सप्ताह में दो बार स्प्रे कीजिए। और जब आप कीटनाशक स्प्रे कर दें उसके दो से तीन घंटे बाद कोई भी अच्छी कंपनी का सिस्टमेटिक फंगिसाइड लीजिए और एक लीटर में तीन एम एल मात्रा डालकर जो है आपको इस दवा का स्प्रे करना है। सप्ताह में दो बार यूज़ कीजिए, दो सप्ताह यूज़ कीजिए, पौधे पर जो भी ये सड़कर फल गिरने की समस्या है हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। आप अन्य फलों पर भी इसका जो है स्प्रे कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद है ये वीडियो आपके काफ़ी काम आएगी। अगर आपको कोई समस्या है, कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप कमेंट कीजिए, हम आपके रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। दोस्तों इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए। धन्यवाद।